Python सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को Subscribe करें।
Python programming में आज का हमारा टॉपिक है multithreading. Multithreading बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है Python में, ठीक है। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे ये multithreading होता क्या है, फुल एक्सप्लेनेशन मतलब थ्रेड क्या होता है, multithreading को Python में इम्प्लीमेंट कैसे करते हैं और इसे यूज़ करने का एडवांटेज क्या है और हम multithreading क्यों यूज़ करें, ठीक है। इन सभी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले इसका एक शॉर्ट डेफिनेशन देख लेते हैं, ये होता क्या है। Multithreading is a technique which allows a CPU to execute multiple threads of one process at the same time. आपको भी पता है हमारे CPU में बहुत सारा प्रोसेसर होता है, प्रोसेस होता है, ठीक है। तो अगर किसी भी एक प्रोसेस का अगर हम बात करें तो उस एक प्रोसेस में बहुत सारे थ्रेड रन करते हैं। जैसे एक एप्लीकेशन हो गया एक प्रोसेस, ठीक है। तो अगर आप कोई भी एक एप्लीकेशन ओपन कर रहे हैं, जैसे आप MS Word भी ओपन कर रहे हैं, तो MS Word के अंदर बहुत सारे थ्रेड होते हैं, ठीक है, बहुत सारा छोटा छोटा टास्क होता है। तो एक प्रोसेस में जितने भी मल्टीपल थ्रेड्स होते हैं उन सभी को हम सेम टाइम में रन कर सकते हैं। यही होता है multithreading. और multithreading का कॉन्सेप्ट ही लाया गया है ताकि हम मल्टीपल थ्रेड्स को, बहुत सारे थ्रेड्स को एक साथ रन कर सकें, ठीक है। लेकिन हम multithreading क्यों परफॉर्म करें, क्या एडवांटेज है इसका परफॉर्म करने का? The main purpose of multithreading is to run multiple tasks and functions at the same time. हम बहुत सारे टास्क यानी बहुत सारे फंक्शंस को कॉल करके सेम टाइम में रन कर सकते हैं और अपने टास्क को परफॉर्म कर सकते हैं। कोई भी फंक्शन क्या करता है, कोई भी टास्क परफॉर्म करता है जो हम उसको देते हैं करने के लिए, ठीक है। तो ये अगर आपको बहुत सारे फंक्शन को सेम टाइम में रन करवाना है तो multithreading आपको यूज़ करना पड़ेगा, नहीं तो वन बाय वन आपका काम होगा। तो यहाँ पे चलिए हम आपको समझाते हैं क्लियरली कॉन्सेप्ट क्या है multithreading का। मान के चलिए ये क्या है, ये हमारा एक प्रोग्राम है, हमने प्रोग्राम डिज़ाइन किया है, ठीक है। ये प्रोग्राम हो गया हमारा। इस प्रोग्राम में ना दो फंक्शन मैंने क्रिएट करा, एक फंक्शन हो गया fun1 और एक फंक्शन हो गया fun2। Same programme के पास दो फंक्शन है, सेम प्रोग्राम में हमने दो फंक्शन लिखा है। अब अगर इन दोनों फंक्शन को मुझे एग्जीक्यूट करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, दोनों को कॉल करना पड़ेगा। तो अगर हम fun1 को कॉल करेंगे तो ये रन करेगा, fun2 को कॉल करेंगे ये रन करेगा। अगर हम दोनों को कॉल कर देंगे तो दोनों रन करेगा, लेकिन या तो ये रन करेगा या फिर ये रन करेगा। सेम टाइम में कोई एक फंक्शन ही रन करेगा। कोई एक ही रन क्यों करेगा, क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम में एक ही थ्रेड है और उस थ्रेड का नेम है मेन थ्रेड। Python के हर एक प्रोग्राम में एक थ्रेड होता है, उसका नाम होता है मेन थ्रेड। ये हम क्रिएट नहीं करते, ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है। और मेन थ्रेड का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि इस प्रोग्राम को रन करना।
और जब थ्रेड एक है तो अगर हम मल्टीपल फंक्शन बना देंगे और मल्टीपल फंक्शन को कॉल कर देंगे तो ये मेन थ्रेड क्या करेगा, एक बार में एक फंक्शन को ही रन कराएगा, एक को वेट कराएगा। मान लीजिए ये फंक्शन 1 एग्जीक्यूट होने के लिए 5 सेकेंड का क्या ले रहा, टाइम ले रहा, तो 5 सेकेंड तक जब ये एग्जीक्यूट करेगा तो ये दूसरा वाला फंक्शन क्या करेगा, ये वेट करेगा। किस लिए वेट करेगा, जब तक ये कंप्लीट ना हो जाए। एक बार ये कंप्लीट रन हो जाएगा उसके बाद ये एग्जीक्यूट होगा, ठीक है, मेन थ्रेड फिर इसको एग्जीक्यूट करेगा। तो ये हो गया हमारा क्या, इसको बोलते हैं सिंगल थ्रेडिंग, मतलब हमारे इस प्रोग्राम में एक ही थ्रेड था। अब हमारा रिक्वायरमेंट है दोनों फंक्शन को हमें एक साथ रन करना है। फिर हम क्या करेंगे, फिर हमारे पास क्या होना चाहिए, मल्टीपल थ्रेड्स होना चाहिए। यहाँ पे एक थ्रेड था इसीलिए सिंगल थ्रेडिंग था, एक बार में एक ही रन कर रहा था। अब हमें दोनों साथ में रन करना है तो हमारे पास मल्टीपल थ्रेड्स होना चाहिए। तो फिर मल्टीपल थ्रेड्स कैसे आएगा, चलिए हम आपको फिर समझाते हैं। सेम प्रोग्राम है, ठीक है, प्रैक्टिकल भी शो करेंगे। सेम प्रोग्राम है, इसी प्रोग्राम में फंक्शन है fun1, function है fun2, दो फंक्शन है, ठीक है, नाम कुछ भी हो सकता है। अब इसको कॉल करेंगे, इसको कॉल करेंगे, दोनों रन करेगा, लेकिन हम चाहते हैं दोनों सेम टाइम में रन करें। तो अभी हमारे पास एक ही थ्रेड है, मेन थ्रेड, लेकिन हम क्या करेंगे, इस बार मेन थ्रेड को ये काम नहीं देंगे। मेन थ्रेड का काम रहेगा सिर्फ प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना, और इन दोनों को रन करने का काम हम अपने से क्रिएट करेंगे। दो थ्रेड T1 T2 नाम का हमने दो थ्रेड क्रिएट किया है। T1 का काम होगा इस fun1 को रन करना, T2 का काम होगा fun2 को रन करना। तो अभी क्या होगा ना, मान लीजिए 5 सेकेंड टाइम ये ले रहा रन करने के लिए, तो 5 सेकेंड ये भी लेगा और दोनों क्या होगा, सेम टाइम में रन करेगा। इसको ये जब रन कर रहा है तो इसको वेट करने का ज़रूरत नहीं है। थ्रेड का मेन काम क्या होता है कि वो इंडिपेंडेंट होते हैं। T1 अपना अलग एग्जीक्यूट करेगा, सेम टाइम में T2 भी एग्जीक्यूट करेगा, कोई भी डिपेंड नहीं रहेगा एक दूसरे पे। और यहाँ पे हमारा टोटल एग्जीक्यूशन ऑफ टाइम हो गया कितना, 5 सेकेंड में हमारा दोनों रन कर गया। और यहाँ पे हमारे प्रोग्राम में टोटल 3 थ्रेड है, मेन, T1, T2। तो ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया हमारा multithreading, ठीक है, इसको बोलते हैं multithreading. और फर्स्ट वाले में अगर हम बात करें सिंगल थ्रेडिंग में, तो यहाँ पे देखो जब ये 5 सेकेंड रन कर रहा था, ये 5 सेकेंड वेट कर रहा था, तो टोटल एग्जीक्यूशन ऑफ टाइम कितना लगा था यहाँ पे लगा था 10 सेकेंड। तो multithreading से हमारा टाइम भी बचता है, हमारे प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन भी फास्ट होता है, हम सेम टास्क को सेम टाइम में बहुत सारे टास्क को परफॉर्म भी करते हैं। तो हम प्रैक्टिकल सेशन में मूव करने से पहले थ्रेड क्या होता है, थ्रेड का डेफिनेशन भी आपको शो कर देते हैं, चलिए उसे डिस्कस करते हैं पहले।
थ्रेड एक प्री डिफाइंड क्लास है Python में, ठीक है, ये आपको सबसे पहले नोट करना है। ये एक प्री डिफाइंड क्लास है Python में। अगर आपसे कोई बोले थ्रेड क्या होता है, जो कि थ्रेडिंग मॉड्यूल में है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस थ्रेड प्री डिफाइंड क्लास को यूज़ करने से पहले थ्रेडिंग मॉड्यूल को इंपोर्ट करना पड़ेगा अपने प्रोग्राम में, तब जाके हम क्या कर पाएंगे, थ्रेड को यूज़ कर पाएंगे, थ्रेड क्लास को, और इसी के थ्रू हम multithreading परफॉर्म कर पाएंगे, ठीक है। अभी थ्रेड का एक्चुअल मतलब क्या होता है, ये तो Python में हो गया कि ये एक क्लास है थ्रेडिंग मॉड्यूल के अंदर है, लेकिन थ्रेड होता क्या है अपने आप में? थ्रेड is a basic और स्मॉल यूनिट ऑफ CPU, या फिर आप प्रोग्राम भी बोल सकते हैं, and it is well known for independent execution. Thread जो एक छोटा सा बेसिक यूनिट होता है किसी भी CPU का या फिर किसी भी प्रोग्राम का, ठीक है। और जितने भी थ्रेड होते हैं ना वो इंडिपेंडेंट होते हैं, ये नहीं कि पहला थ्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है तो दूसरा वेट करेगा, उस पर डिपेंड रहेगा, नहीं, सभी इंडिपेंडेंट होते हैं, ठीक है। तभी तो सभी थ्रेड एक साथ एग्जीक्यूट करते हैं। अभी थ्रेड क्लास के पास ना बहुत सारे प्री डिफाइंड मेथड हैं, जैसे रन मेथड एंट्री पॉइंट होता है किसी भी थ्रेड का। थ्रेड का जो भी कोड होगा हम इसी रन मेथड के अंदर लिखेंगे, ठीक है। स्टार्ट मेथड का काम क्या होता है, रन मेथड को कॉल करना, यानी थ्रेड को स्टार्ट करके रन मेथड को कॉल करना। जॉइन मेथड का क्या होता है कि अगर मान लीजिए बहुत सारे थ्रेड एक साथ रन कर रहे हैं साइमल्टेनियसली, लेकिन हम चाहते हैं कि कोई पर्टिकुलर थ्रेड इतना टाइम तक रन कर जाए, उसके बाद दूसरा आए सेम टाइम में ही, तो हम जॉइन यूज़ करेंगे, ठीक है। Is alive method हमें बताता है कि थ्रेड रनिंग स्टेट में है या फिर डेड स्टेट में। सेट नेम गेट नेम से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम थ्रेड का नेम सेट कर सकते हैं, फिर उसको हम यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, ये रिटर्न करता है थ्रेड का नेम। और भी कुछ मेथड्स है, लेकिन ये बेसिक और इम्पोर्टेंट है जिनको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम क्या करते हैं, थ्रेड और multithreading का जो कॉन्सेप्ट अभी आपको समझाया उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करते हैं कि Python में ये होगा कैसे।
सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने प्रोग्राम में एक क्लास क्रिएट करेंगे ए नाम का, और इस क्लास ए के अंदर हम एक फंक्शन बना रहे हैं। फंक्शन का नेम होगा हमारा रन। रन एक प्री डिफाइंड मेथड है जिसका यूज़ हम करते हैं multithreading के टास्क को परफॉर्म करने के लिए, यानी multithreading परफॉर्म करने के लिए, ठीक है। और ये रन मेथड हमारा थ्रेड क्लास का प्री डिफाइंड मेथड है। और multithreading का जो भी टास्क आप परफॉर्म करना चाहते हैं वो आपको उसका जो लॉजिक है, इम्प्लीमेंटेशन है, वो इसी रन फंक्शन के अंदर लिखना पड़ेगा। तो इस रन फंक्शन में अभी मेरा रिक्वायरमेंट है किसी भी मैसेज को 5 टाइम्स प्रिंट करने का। तो यहाँ पे हम फॉर लूप यूज़ करेंगे उसके लिए। तो यहाँ पे हम रेंज फंक्शन में एक वैल्यू पास कर देंगे 5, क्योंकि 5 टाइम्स मुझे क्या करना है, मैसेज को प्रिंट करना है। तो प्रिंट फंक्शन में हम क्या करेंगे, मैसेज को 5 टाइम्स प्रिंट करेंगे। तो यहाँ पे हम अपना नेम ही प्रिंट कर दे रहे हैं। तो ये हमारा क्लास ए का लॉजिक इम्प्लीमेंट हो गया। तो इसी तरह हम क्या कर रहे हैं, एक और क्लास क्रिएट कर रहे हैं।
और उस क्लास का नेम रख देते हैं क्लास बी। उसमें भी सेम रन मेथड ही रहेगा क्योंकि multithreading का जो कोड है, जो लॉजिक है, इम्प्लीमेंटेशन है, वो हम यहाँ पे भी परफॉर्म करेंगे। तो यहाँ पे हम मैसेज चेंज कर देंगे अंकुश, ताकि हमें पता चले कि कौन सा रन फंक्शन पहले कॉल हो रहा। ठीक है, दो क्लास में हमने दो अलग अलग फंक्शन डिफाइन कर दिया है। ठीक है, दोनों में रन फंक्शन ही है लेकिन अलग अलग क्लास में है, यानी एक प्रोग्राम में ही दो फंक्शन है। अब हम क्या करेंगे, क्लास ए का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे T1 नाम का हम एक ऑब्जेक्ट बना रहे हैं क्लास ए का। मान के चलो T1 एक थ्रेड है और एक T2 thread create कर रहे हैं क्लास बी के लिए। ये क्लास बी का ऑब्जेक्ट भी है। ठीक है, तो अगर हम अपने फंक्शन को कॉल करें, T1 से रन को कॉल करें, उसके बाद T2 से क्या करें हम फिर रन को कॉल करें, क्योंकि दोनों क्लास के पास रन मेथड है। और प्रोग्राम को हम रन करें तो इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका आउटपुट आएगा 5 टाइम्स Akhilesh, then 5 times Ankush आया है। और आप जितने बार प्रोग्राम को रन करेंगे ना, आपको सेम आउटपुट ही मिलेगा सेम सीक्वेंस में। ऐसा क्यों हो रहा, अखिलेश पहले क्यों प्रिंट हो रहा, क्योंकि हम T1 से रन फंक्शन को पहले कॉल कर रहे हैं। तो T1 से कॉल कर रहे हैं तो ये इसको कॉल करेगा, और T2 से जब हम कॉल कर रहे हैं रन फंक्शन को तो ये क्लास बी वाले रन फंक्शन को कॉल करेगा। ठीक है, तो एक बात आप याद रखिएगा, ये हमारा multithreading नहीं हुआ है अभी, ये सिंगल थ्रेडिंग है। अभी हमारे प्रोग्राम में सिर्फ एक ही थ्रेड है, उस थ्रेड का नेम है main thread. Main thread by default हर एक प्रोग्राम में होता है, हर एक Python प्रोग्राम में होता है। मेन थ्रेड का एक ही काम होता है, प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना। Every execution done by main thread. तो यहाँ पे मेन थ्रेड क्या कर रहा, T1 का टास्क पहले परफॉर्म कर रहा, उसके बाद T2 का टास्क परफॉर्म कर रहा। ठीक है, जब T1 का टास्क परफॉर्म हो रहा है मेन थ्रेड के थ्रू, तो T2 क्या कर रहा, वेट कर रहा। जब मेन थ्रेड T1 का काम पूरा कंप्लीट कर दे रहा है, उसके बाद मेन थ्रेड T2 का काम कंप्लीट कर रहा। और इसमें क्या होता है, कुछ टाइम लग रहा है। तो यहाँ पे जब हम प्रोग्राम को रन कर रहे हैं तो हमें पता नहीं चल रहा, क्योंकि हमारा सिस्टम इतना फास्ट है इसलिए हमें टाइम का पता नहीं चल रहा। लेकिन इतना पता चल रहा है कि पहले ये काम हो रहा T1 का, उसके बाद T2 का काम हो रहा। तो अगर आपको टाइम भी देखना है, अच्छे से समझना है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे टाइम को भी यूज़ कर सकते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा, टाइम पैकेज से इंपोर्ट करना पड़ेगा एक स्लीप क्लास को। ठीक है, स्लीप एक क्लास है जो कि टाइम पैकेज में है Python के। तो अभी इस स्लीप क्लास के पास एक फंक्शन होता है स्लीप नाम का। हम चाहते हैं एक सेकेंड का ब्रेक लगे, Akhilesh प्रिंट हो 1 सेकेंड का ब्रेक लगे, फिर Ankush भी जब प्रिंट हो तो वहाँ पे भी 1 सेकेंड का ब्रेक लगे। यानी ये मैसेज 5 टाइम्स प्रिंट हो 5 सेकेंड में, फिर ये 5 टाइम प्रिंट हो रहा तो इसमें भी 5 सेकेंड लगे, ताकि हमें पता चले कि हाँ एक्चुअल में टाइम लग रहा। तो अभी अगर हम प्रोग्राम को रन करें तो आप देखो एक एक करके ये 5 सेकेंड्स में हमारा पहले T1 का पूरा काम हुआ, अब 5 सेकेंड लग रहा T2 का काम होने के लिए। तो अभी हमारे प्रोग्राम में एक ही थ्रेड है, मेन थ्रेड। तो मेन थ्रेड क्या कर रहा, 5 सेकेंड्स इसको दे रहा है। जब 5 सेकेंड्स में ये एग्जीक्यूट हो रहा था तो हमारा T2 wait कर रहा था। उसके बाद ये 5 सेकेंड्स कंप्लीट होने के बाद T2 को मेन थ्रेड ने 5 सेकेंड्स दिया एग्जीक्यूट होने के लिए। तो टोटल यहाँ पे हमें कितना टाइम लगा, 10 सेकेंड्स लगा है। और हमारे पास अभी प्रोग्राम में एक ही थ्रेड है, मेन थ्रेड, और मेन थ्रेड क्या कर रहा, दोनों T1 और T2 को रन कर रहा, एक एक करके रन कर रहा और 10 सेकेंड में रन कर रहा। लेकिन हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि दोनों साथ में रन हो, साइमल्टेनियसली रन हो और 5 सेकेंड्स में ही दोनों रन हो जाए, हमारा टाइम भी बचे और मल्टीपल थ्रेड सेम टाइम में एग्जीक्यूट भी हो। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, थ्रेडिंग एक पैकेज होता है Python में, ठीक है। यहाँ पे थ्रेडिंग पैकेज से हम क्या करेंगे, इंपोर्ट करेंगे थ्रेड क्लास को। थ्रेड क्लास को हम क्या करेंगे, यहाँ पे इनहेरिट करेंगे अपने दोनों सब क्लासेस में। क्लास ए के पास भी थ्रेड क्लास को इनहेरिट करेंगे और क्लास बी में भी, क्योंकि हमारा जो लॉजिक है इम्प्लीमेंटेशन का, multithreading का, वो इस क्लास ए के रन फंक्शन के अंदर ही है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे भी सेम वही है। तो अभी अगर हम प्रोग्राम को रन करें, क्योंकि हम थ्रेड क्लास को यूज़ कर रहे हैं, तो क्या multithreading परफॉर्म होगा यहाँ पे? कितने थ्रेड होंगे हमारे प्रोग्राम में? अभी भी देखिए सेम एग्जीक्यूशन ऑफ टाइम लग रहा है 10 सेकेंड्स, और पहले T1 का टास्क परफॉर्म हुआ है, उसके बाद T2 अपना टास्क परफॉर्म कर रहा। इसका मतलब प्रोग्राम में अभी भी केवल एक ही थ्रेड है और उस थ्रेड का नेम है मेन थ्रेड, और मेन थ्रेड ही अभी दोनों टास्क को परफॉर्म कर रहा, ठीक है। तो फिर multithreading हम अचीव कैसे करेंगे, कैसे हाफ टाइम में दोनों थ्रेड को हम साइमल्टेनियसली रन कर पाएंगे? तो हम क्या करेंगे, उस काम को करने के लिए यहाँ पे स्टार्ट मेथड को कॉल करेंगे, रन मेथड को कॉल ना करके यहाँ पे हम स्टार्ट मेथड को कॉल करेंगे। तो स्टार्ट मेथड का काम क्या होता है, ये बिहाइंड the scene क्या करेगा, रन फंक्शन को कॉल करेगा, यानी रन मेथड को कॉल करेगा। जैसे ही हम स्टार्ट कर रहे हैं, मतलब हम T1 thread को स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये स्टार्ट कर देगा जाके रन को, और यहाँ पे भी जैसे हम T2 को स्टार्ट कर रहे हैं, सेम टाइम में ये इस वाले रन को भी स्टार्ट कर देगा। अब अगर हम प्रोग्राम को रन करें तो यहाँ पे आप देखेंगे 5 सेकेंड्स में हमारा दोनों थ्रेड रन हो गया। तो यहाँ पे multithreading हमने अचीव किया। multithreading अचीव करने का दो ही एडवांटेज है। सबसे पहले आपका टाइम सेव होगा और दूसरा मल्टीपल थ्रेड्स साइमल्टेनियसली एग्जीक्यूट होंगे। यही मेन पर्पस होता है multithreading का। तो यहाँ पे आप देखो 1 सेकेंड में ये काम हुआ, उसके बाद 1 सेकेंड में ये हुआ, then again अगला सेकेंड में ये हुआ, फिर नेक्स्ट 1 सेकेंड में ये हुआ और एट the end में ये हुआ। और अभी प्रोग्राम को हम जितने बार रन करेंगे आउटपुट आप एक्सपेक्ट नहीं करेंगे, हर बार न्यू आउटपुट आपको देखने मिलेगा। देखिए इस बार आपको इस फॉर्म में आउटपुट मिला है, लेकिन लास्ट टाइम आपको इस फॉर्म में मिला था। तो multithreading में आप ये नहीं कह सकते कि कौन सा थ्रेड कब रन करेगा। तो अभी हमारे इस प्रोग्राम में टोटल कितने थ्रेड हैं? 3 थ्रेड्स हैं, ठीक है। पहला थ्रेड हो गया हमारा मेन थ्रेड। मेन थ्रेड का काम है T1 T2 thread को रन करना, ठीक है। तो हमारे इस प्रोग्राम में सेम टाइम में 3 थ्रेड अभी एग्जीक्यूट किया। मेन थ्रेड ने T1 T2 को एग्जीक्यूट किया और T1 T2 same time में रन कर रहा, ठीक है। अगर आप प्रूफ देखना चाहते हैं कि हमारे प्रोग्राम में कितने थ्रेड हैं तो यहाँ पे अगर हम एक मैसेज और शो कर दें, ठीक है, अंकित हमने प्रिंट कर दिया। अब प्रोग्राम को रन करें तो यहाँ पे देखो फर्स्ट 1 सेकेंड में ये हमारा तीनों थ्रेड एग्जीक्यूट हुआ, फिर अगला 1 सेकेंड में 2 थ्रेड 2 थ्रेड 2 थ्रेड करके 5 सेकेंड्स में हमारा ये पूरा हो गया काम। तो multithreading में आपको एडवांटेज क्या मिलता है कि मल्टीपल थ्रेड्स सेम टाइम में एग्जीक्यूट करते हैं और इससे हमारा टाइम भी बचता है। लेकिन हम नहीं चाहते कि ये जो मेन थ्रेड है, मेन थ्रेड जो अपना काम कर रहा है यहाँ पे इस मैसेज को प्रिंट करने का, हम नहीं चाहते वो T1 T2 को डिस्टर्ब करे। तो फिर हम चाहते हैं कि पहले T1 T2 अपना काम कंप्लीट कर ले, तो हम T1 को ज्वाइन करेंगे, उसके बाद T2 को भी ज्वाइन करेंगे। T1 T2 join हो जाए, अपने काम को कर ले, अपने टास्क को परफॉर्म कर ले, उसके बाद मेन थ्रेड अपना ये टास्क परफॉर्म करे। हम कंट्रोल कर सकते हैं इस तरीके से। अभी देखिएगा यहाँ पे प्रोग्राम में कोई भी एरर नहीं है, लेकिन फिर भी हमें एरर थ्रो कर रहा, don't know why. Programme को रन करते हैं, देखिए first 1 second 2 second 3 second 4 second 5 second, then main thread ने अपना एट the end में टास्क परफॉर्म किया, ठीक है। तो ये हमारा सिंपल सा Python में multithreading का कॉन्सेप्ट है। multithreading का मेन एडवांटेज होता है run multiple task at same time without depend on each other thread, ठीक है। जितने भी थ्रेड होते हैं ना वो इंडिपेंडेंटली एग्जीक्यूट होते हैं, कोई भी थ्रेड किसी दूसरे थ्रेड पे डिपेंड नहीं होता है। तो अभी हमारे इस प्रोग्राम में टोटल 3 थ्रेड थे, ठीक है, जिनका हमारा ये काम था। रियल लाइफ एग्जांपल अगर आप कंसीडर करेंगे तो अगर आप अपने फ़ोन में गेम भी खेलते हैं तो आपको विजुअल और वॉइस सेम टाइम में सुनाई और दिखाई देता है, ठीक है। और स्कोर भी आप सेम टाइम में ही देख पाते हैं। तो सेम एप्लीकेशन में, एक ही गेम एप्लीकेशन में आप मल्टीपल टास्क सेम टाइम में परफॉर्म कर पाते हैं। तो मल्टीपल टास्क को परफॉर्म करने के लिए मल्टीपल थ्रेड्स होते हैं। जैसे यहाँ पे इस अखिलेश को 5 टाइम्स प्रिंट करने के लिए T1 thread था, अंकुश के लिए T2 thread था और इस अंकित के लिए मेन थ्रेड था, ठीक है। तो इसी तरीके से जब आप रियल लाइफ प्रोजेक्ट में वर्क करेंगे तो जो भी डेवलपमेंट का लॉजिक होगा, कोड होगा, वो आप यहाँ पे परफॉर्म करेंगे। एक अनदर थ्रेड के लिए यहाँ पे करेंगे। अगर आपको और भी थ्रेड की नीड है तो आप और भी क्रिएट कर सकते हैं इस तरीके से क्लास, ठीक है। और मेन थ्रेड हमारा बाय डिफ़ॉल्ट हर एक प्रोग्राम में होता है। मेन थ्रेड का काम होता है प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना और जितने भी थ्रेड्स होते हैं उनमें उनको इंडिपेंडेंटली चलाना, ठीक है। तो अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए।